This is question number 52 which is most important one, most important question आप लोग इसको बहुत सकते हो, देखिएगा करने का style क्या रखता है बच्चों का, let's say CP always 100% रखता है, A man bought a chair and sold it at a gain of 10%, वो करता क्या बच्चों? वो 10% के profit पे बेज देता, that means कि 110% पे वो बेज देगा, this is the first thing, If he had bought it at 20% less, that means अगर वो उसको 20% कम पे ख्रीद के ले के आए, यानि 80% पे, right? And sold it for 10 more और 10 रुपे ज़्यादा बिचे, he would have 40% gain, यानि अब वो यहाँ पे 40% का gain ले लेता है, 40% का gain, 40% of 80 become 32, और 80 प्लस 32 आपका बनेगा, this is 80 प्लस 32, आपका जो टोटल बन जाता है, 112%, देखी, इन दोनों का जो gap है बच्चो, इन दोनों का gap जो आया, वो 2% का आया, और वो 2% क्यों हुआ है, क्योंकि 10 रुपीज ज़्यादा का उसने sellout किया, तो 10 रुपीज के equal होगा, 1% equal to आपका 5 होगा, और 100% आपका equal to 500 रहेगा, जो कि option number first आपका बनता है,